namskar dosto, Madhuvan tech YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, फेसबुक के अंदर ईमेल चेंज करना चाहते हो, फेसबुक अकाउंट के अंदर जीमेल चेंज करना चाहते हो, कैसे कर सकते हो? आज इस वीडियो के अंदर लाइव प्रूफ के साथ मेरे इसी फेसबुक अकाउंट के अंदर आपको ईमेल चेंज करके दिखाऊंगा। अगर आप भी ईमेल चेंज करना चाहते हो तो बिल्कुल इजी प्रोसेस बताता हूँ, बिल्कुल शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा, तो वीडियो को आखिर तक देखना। चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो Madhuvan tech यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सोशल मीडिया से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस डेली आपको इसी चैनल पर देखने को मिलती रहेगी। दोस्तों, फेसबुक के अंदर ईमेल चेंज करना है तो सबसे पहले तो आपके पास कोई नया एक फेसबुक का ईमेल होना चाहिए या फिर कोई ऐसा ईमेल होना चाहिए जो इससे पहले कभी भी फेसबुक पर आपने उसको अटैच नहीं किया है किसी भी अकाउंट के साथ। मेरा फेसबुक अकाउंट ओपन हो चुका है। अब इसके अंदर मैं आपको नया फ्रेश जीमेल ऐड करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। ओल्ड वाला है वो हम हटा देंगे, नया जीमेल ऐड कर देंगे। उसके लिए आपको 3 लाइन पे टैप करना होगा। Then यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पे टैप करने के बाद सेटिंग पर क्लिक कर देना होगा, तो ये कुछ नया इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको see more in account centre पे टैप कर देना है। ओके, अब आपका ये प्रोफाइल दिखाएगा, कनेक्शन एक्सपीरियंस दिखाएगा, आपको जस्ट सिंपल पर्सनल डिटेल है इस पे टैप कर देना है। यहाँ पर आपका सारा अकाउंट से रिलेटेड पर्सनल डिटेल रहेगा। यहाँ से आप मोबाइल नंबर भी चेंज कर सकते हो, ईमेल भी चेंज कर सकते हो, या फिर डेट ऑफ बर्थ भी चेंज कर सकते हो, फेसबुक का नेम भी चेंज कर सकते हो, सब कुछ यहाँ से मैनेज कर सकते हो। आपको करना क्या होगा कि यहाँ पर आपको कॉन्टेक्ट इन्फो पे टैप करना है। तो मेरे पास ऑलरेडी एक मेल ऐड है, बट मुझे इसको हटा देना है, नया फ्रेश ईमेल ऐड करना है, क्योंकि हो सकता है आप चेंज करने जा रहे हो तो ये जो ऐड है इसका आपके पास एक्सेस ना हो, या फिर कोई भी रीजन से आप चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। करना क्या होगा, ऐड न्यू कॉन्टेक्ट पे टैप करना होगा। अब यहाँ पर ऐड ईमेल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर एक ऐसा फ्रेश ईमेल डालना है जो कभी भी फेसबुक के साथ आपने लिंक ना किया हो, या फिर आप नया बनाकर भी डाल सकते हो। ओके, यहाँ पर आपको अपना नया वाला ईमेल एड्रेस एंटर कर देना होगा। दोस्तों, मैंने यहाँ पर नया जीमेल ऐड कर दिया है। अब आपको इस अकाउंट पर टैप कर देना होगा, then next पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो अब आपने जो नया ईमेल डाला है उस पर एक कंफर्मेशन कोड जाएगा, वो कोड आपको यहाँ एंटर कराना होगा, ठीक है। तो आप अपना ईमेल बॉक्स को ओपन करिए, then check करिए, आपको वहां पर एक कोड मिला होगा तो उस कोड को आपको एंटर करा देना है, ठीक है। दोस्तों, मुझे इसी मेल पर फेसबुक की ओर से एक ईमेल आ चुका है, तो देखते हैं हमें क्या कुछ मिला है। तो यहाँ पर जो है ये नया ईमेल ऐड करने के लिए बोला गया है, तो ये मुझे कंफर्मेशन कोड मिला है। आपको इस कोड को सिंपली यहाँ से कर लेना होगा कॉपी, then वापस से जाना है फेसबुक के अंदर, इस कंफर्मेशन कोड को यहाँ पर पेस्ट कर देना है, then इसको जस्ट सिंपल नेक्स्ट कर देना है। ओके, अब जो आपका ईमेल है वो you have added your email to the account selected, यानी कि इस अकाउंट के साथ आपने ईमेल को ऐड कर दिया है। आपको क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर दिक्कत ये होगा कि दो जीमेल ऐड हो जाएंगे, तो अब आपको ओल्ड वाला रिमूव करना होगा। तो कैसे रिमूव करोगे, तो ओल्ड वाले जीमेल पे टैप करना है, then delete email पे टैप करना होगा, इसको डिलीट कर देना है। अब यहाँ पर आप डिलीट करोगे तो आपको अपने फेसबुक का पासवर्ड एंटर करना होगा। पासवर्ड को एंटर करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, तो आपका जो मेल है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। अब मैं आपको इसको क्लोज करके दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि जो हमने नया जीमेल ऐड किया है वो यहाँ पर आ चुका है, ओल्ड वाला जीमेल हमारा यहाँ से रिमूव हो चुका है। तो इस तरीके से इजीली बहुत आसानी से आप अपने फेसबुक के साथ नया जीमेल को ऐड कर सकते हो और जीमेल को रिमूव करवा सकते हो। I hope आपको प्रोसेस अच्छे से समझ में आ चुका होगा। वीडियो से रिलेटेड आपको कुछ कंफ्यूजन है, कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे comment करके बता सकते हो। Thank you so much, आप सबने वीडियो को यहाँ तक देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।